छोटी छोटी कुकिंग टिप्स आपकी काम को कर दे एकदम आसान नमबर वन दरी बनाते समय दाल फेटते समय उसमें एक उगला हुआ आलू अच्छी तरह से मसलकल मिक्स कर लें बड़े मुलायम वर स्वाधिष्ट बनेंगे नमबर तू पुरी बनाते समय तेल में थोरा सबीनेगर मिला देने से पुरी में आधीक तेल नहीं लगेगा और पुरी या नर्म भी बनेगी नमबर त्री दिनवर चाय बनाने के बाद उसकी पत्ती को धो चान कर पुधे के गमले में डाले या एक बेहतरीन खाद का काम करता है नमबर फूर दाल में नमक अधिक हो तो उसमें एक टेवल स्पून फ्रेस क्रीम मिला दे नमबर फाइव यदि देशीगी को अधिक दिनों तक ताजा रखना चाहते हैं तो उसमें एक टुकरा सेंधा नमक वो अगूर मिला दे नमबर शिक्स इस्तेमाल हो चुके निवू के छिलके को इकठा करके उसमें नमक मिला कर धूप दिखाते रहें कुछी दिनों में निम्बू का अचार तयार हो जाएगा नमबर सेवन यदि आखदही वाली ग्रेवी की सब्जी बना रहे हैं तो इससे मध्यमाच पर पकाएं और उसमें उबाल आने के बाद ही नमक ढालें इससे दही भटेगा नहीं और सब्जी भी स्वादिष्ट बने कि नमबर केट अगर कुछ भी मीठा बना रहे हो तो बनाते समय उसमें एक चुटकी भर नमक डाल दें इससे बेंजन का मीठा पान निखर जाएगा नमबर नाइन कीचेन की टैल्स अगर पीली होने लगे तो नमक और तारपीन के देल से साप करें नमबर टैन अगर सिंक जाम हो गया है तो सिंक में छेद में नमब और सोडा डाल दें कुछ देर बाद सर्फ पॉडर डालकर उपर से तेज़ धार के साथ पानी गर्म पानी डालें सिंक साफ हो जाएगा नमबर 11 फ्रीज में से आरही बदू को दूर करने के लिए बेकिंग सोडे का इस प्रेसर कुकर के ढकन से बार बार पानी निकलता है और आसपास सब गंदा हो जाता है तो यह ट्रीक आपके बहुत काम आएगी प्रेसर कुकर में दाल को उबलने के लिए रखते समय उसमें एक एस्टील का छोटी कटोरी डाल दें ऐसा करने से दाल उपनेगी नहीं और कु अगर राजमा भी होना भूल गए हैं तो करें यह काम सबसे पहले राजमा को अच्छे से दो कर साप करें उसके बाद उसे प्रेसर कुकर में पानी डाल कर उसमें एक चमक चनमक डाल दें फिर उसमें एक सीटी लग दूने के पाद उसके ठंधा होने का इंतजार करें जब ठंधा हो जाएं तो फिर इसमें एक काप आइस क्यूब डाल दें नमक और आइस क्यूब से राजमा जल्दी गल जाता है इसके बाद दूबारा कुकर में सीटी लगवाएं और फिर गयास शुलू करके पात से साथ मिनर तक पकाएं इस ट्रिक को अपनाने से आपका का आसानी से हो जाएगा नमबर फोटीन अगर आपकी रस्वे में चीटी और कोक्रोज रहते हैं तो इसका कारण साफ सफाई की कमी हो सकता है इस बात का हमें साथ्यान रखें कि कोई भी फोल या सबजी कातने के बाद सलैब को गीले कपरे से साब करें नमबर फिप्टीन खासकर गर्वियों के मौसम में चीनी में चीट्लियां पढ़ने की समास्या लगभग हर कीचेन की कहानी है इस परहसानी से निजात पाने के लिए आप चीनी के डब्य में दो चार लॉंग डाल दें जिससे चीनी में चीट्लियां नहीं पढ़ेगी नमबर सिस्टीन मिर्च को खराब होने से बचाने के लिए आप उसमें थोरी सीहीं रख सकते हैं ऐसा करने से मिर्च लंबे समय तक सही तरह से चलेगी और वही हरी मिर्च का डंडल तोरकर फ्रीज में रखने से मिर्च जल्दी खराब नहीं होती है नमबर सेवेंटीन यदि रात में चना भी होना भूल गए हैं दो कूकर में चनी के साथ कच्छे पपीते के टूपरे मिक्स कर दे चना भी आसानी से गल जाएगा और सबजी भी टेस्टी बनेगी नमबर एक तीन हरी मिर्च को लंबे समय तक ताजा रखने के लिए इसके डंटल तोरकर फ्रीज में रखते हैं नमबर नैंटीन काजू में कीरे लगने से बचाने के लिए काजू को एयर टैट डबे में चार पांच लॉंग डालकर रखें इससे काजू खराब नहीं होंगे तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेर सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स फॉर वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई